आपके लिए एक अच्छी washing machine के अंदर क्या होना ज़्यादा ज़रूरी है? इको, एक्वा, जीनी, बबल, इन नामों की technologies, WiFi compatibility, Alexa support, Google Assistant support, ये सब, या फिर low noise levels, less water consumption, less power consumption and hard water wash compatibility, ये सब। Don't worry, front load washing machines के इतने सारे मॉडल्स इंडिया में इस समय अवेलेबल है कि कंफ्यूजन होना is obvious, but इस वीडियो में आपकी सारी कंफ्यूजन बिल्कुल खत्म। हेलो दोस्तों, welcome to my channel VM one. मेरा नाम है विनीत और आज मैं आपको बताऊंगा best front load washing machine that you can buy in India in 2021। Front load washing machines के बारे में मैं आपको बताऊं उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि मैं इस वीडियो के अंदर आपको पांच मशीन्स के बारे में बताने वाला हूं, लेकिन इसके अलावा भी मैं बहुत सारी मशीन्स को रेकमेंड करता हूं, अलग-अलग साइज की और अलग-अलग ब्रांड्स की। उन्हें चेक करने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई V M one recommended washing machine list को चेक करें और उसके अंदर आपको वो सारे मॉडल्स मिलेंगे जो मैं रेकमेंड करता हूं। और दोस्तों, हम इस चैनल पे किसी ब्रांड का स्पॉन्सर्ड कंटेंट नहीं चलाते, हम ये चैनल चलाते हैं आपकी Support से। अगर आप हमें Support करना चाहते हैं और अगर आपको आगे जाके ये वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा इस चैनल को। और दोस्तों, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए सभी लिंक्स हमारे affiliate links हैं। अगर आप उन्हें यूज़ करके कुछ भी परचेज करेंगे तो बिना आपके प्राइस को ज़रा सा भी चेंज करे हुए इस चैनल की फाइनेंशियली बहुत हेल्प होगी, उसी से हम इस चैनल को रन कर पाते हैं। और दोस्तों, मैं इस वीडियो को शुरू करने से पहले आपको वॉशिंग मशीन्स के बारे में कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें बताना चाहता हूं जो आपके लिए जाननी बेहद ज़रूरी हैं। इन वॉशिंग मशीन्स को जानने से भी ज़्यादा ज़रूरी, उन्हें बिल्कुल बिना स्किप करे देखिएगा। आप क्यों ले एक front load washing machine? इसका एक बहुत सिंपल कारण ये हो सकता है कि आपको अप टू 40% सेविंग देखने को मिलेगी वाटर और इलेक्ट्रिसिटी की जब आप एक front load washing machine में कपड़े धोएंगे बजाय एक top load automatic washing machine के अंदर कपड़े धोने के। एक और कारण हो सकता है कि आप इसमें कंफर्टर्स और पिलोज सही से धो पाएंगे जो आप टॉप लोड washing machine में नहीं धो पाते, क्योंकि उसमें पूरी तरह पिलोज और कंफर्टर्स डूबते ही नहीं हैं। किसी भी washing machine की वाटर और पावर कंजम्पशन जो आपको बताई जाती है वो होती है पर वॉश प्रोग्राम। आप एक एट के जी washing machine से 0.5 से लेके 0.75 किलोवाट आवर्स की इलेक्ट्रिसिटी कंजम्पशन एक्सपेक्ट कर सकते हैं पर वॉश प्रोग्राम। आपके घर में अगर हार्ड वाटर आता है तो आपको एक सॉफ्टनर भी लगाना पड़ेगा अपनी washing machine के साथ। हार्ड वाटर सॉफ्टनर न्यूट्रलाइज करेगा मैग्नीशियम और कैल्शियम आयॉन्स को पानी में से, और इसे आप अलग से खरीद सकते हैं in less than two thousand rupees. आपको इस फीचर के लिए किसी washing machine में एक्स्ट्रा पैसे देने की ज़रूरत नहीं है।
एक Front Load Washing Machine कम प्रेशर के पानी में भी काम करती है। आपको एक washing machine के लिए प्रेशर पंप की जरूरत सिर्फ तब है जब आप washing machine का हीटर बार-बार या फिर हर बार यूज करते हैं, क्योंकि हीटर चलते समय अगर वाटर प्रेशर कम आएगा तो इलेक्ट्रिसिटी ज्यादा कंज्यूम होगी। किसी भी washing machine के साथ आपको एक इनलेट पाइप, एक आउटलेट पाइप, क्लैम्प्स और बोल्ट साथ में मिलते हैं इंस्टॉलेशन गाइड के। इसके अलावा आपको एक रेगुलेटर और washing machine का स्टैंड सेपरेटली खरीदना पड़ता है। और हाँ, आपको उसे इंस्टॉलेशन की टीम से खरीदने की जरूरत बिल्कुल नहीं है। आपकी washing machine की वारंटी इस केस पे वॉइड नहीं होगी, आप इसे सेपरेटली खरीद सकते हैं। आज की डेट में ज्यादातर ब्रांड्स आपको फालतू फीचर्स जैसे aqua wash, eco wash, bubble wash and what not ये बता बता के अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की कोशिश करेंगे, लेकिन असली फीचर्स और असली स्पेक्स आपको कभी भी नहीं बताएंगे, जैसे power consumption, water consumption, noise levels while washing and noise levels while spinning. ये होते हैं इंपॉर्टेंट फीचर्स और इन्हें चेक करे बिना आप एक washing machine कभी भी मत लीजिएगा। एंड don't worry, आपको इस वीडियो के अंदर ये सारे फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस हर प्रोडक्ट की पता चलेंगे। अगर आपकी फैमिली में 4 से 5 लोग हैं तो आपके लिए आइडियल washing machine का साइज है 8 केजी। इस वीडियो के अंदर मैं 8 केजी वॉशिंग मशीन्स के बारे में बात करूंगा जो वॉशिंग और स्पिनिंग के काम आती हैं। याद रखिए, ये वॉशर और ड्रायर नहीं है, वो एक अलग कैटेगरी है और उसके ऊपर भी मैं वीडियो बहुत जल्दी बनाऊंगा। लेकिन अगर आप इससे कम साइज की washing machine में इंटरेस्टेड हैं तो इन्हीं मॉडल्स के छोटे वेरिएंट्स मेरी washing machine लिस्ट के अंदर आपको मिलेंगे, जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिलेगी। आप उसे डाउनलोड करके उन वेरिएंट्स को चेक कर सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद। मेरी लिस्ट में नंबर 5 पे आती है पैनासोनिक की 8 KG 5 star washing machine, जो कि 2000 वॉट और 1400 आरपीएम की मोटर के साथ आती है। इस washing machine में आपको इन्वर्टर टेक्नोलॉजी मोटर मिलेगी विद बिल्ट इन हीटर और ये स्टेनलेस स्टील ड्रम के साथ आने वाली washing machine है। इस washing machine में आपको 16 वॉश प्रोग्राम्स देखने को मिलेंगे और ये एक्टिव फोम सिस्टम के साथ आती है, यानी मशीन चलने से पहले बहुत ज्यादा फोम क्रिएट करेगी जो कि कपड़ों में से मैल निकालने के लिए काफी हेल्पफुल होगी। इस washing machine के अंदर आपको पॉज एंड ऐड फीचर भी देखने को मिलता है, यानी आप मशीन चलते समय बीच में उसे पॉज कर सकते हैं और कपड़े ऐड भी कर सकते हैं। आपको पैनासोनिक की इस washing machine के अंदर जेंटल हैंड वॉश नेट भी देखने को मिलेगा। ये बेसिकली एक तरीके की जाली है जिसे आप मशीन के अंदर डाल के अपने सॉफ्ट या फिर डेलिकेट कपड़ों को बहुत इजीली धो सकते हैं बिना उन्हें नुकसान पहुंचाए। इस washing machine के अंदर आपको वाईफाई कनेक्टिविटी मिलती है जिसे पैनासोनिक कहता है मिराए कनेक्टिविटी। इसमें आपको एलेक्सा और गूगल असिस्टेंट की सपोर्ट भी मिलेगी और ये washing machine ऑटो डायग्नोसिस के साथ आती है, यानी अगर इस मशीन में कोई प्रॉब्लम आई तो आपको एरर कोड्स डिस्प्ले पे दिखने लगेंगे, जिससे आप पहचान जाएंगे कि इसमें कौन सी प्रॉब्लम आ रही है और आप सर्विसमैन को कॉल कर पाएंगे।
ये Washing Machine कंज्यूम करती है 70 litres of water per wash program और इसके नॉइस लेवल्स हैं 59 decibels while washing and 74 decibels while spinning. Panasonic आपको इस Washing Machine पे देता है 2 इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव और 10 इयर्स की वारंटी ऑन द मोटर और आप इसे इस समय खरीद पाएंगे 38,500 रुपीस का। Now let's talk about pros and cons. Panasonic की top load washing machine category बहुत पॉपुलर है और वो उसमें बहुत अच्छी क्वालिटी की वॉशिंग मशीन्स बनाते हैं, लेकिन Front load सेगमेंट उनकी नई है और ये पहली बार है कि पैनासोनिक ने front load washing machines launch करी हैं। ये मॉडल भी नया है, इसमें फीचर्स भी ज़्यादा दिए गए हैं और ये क्वालिटी वाइज भी बहुत ज़्यादा अच्छी भी है। लेकिन it's a new entrant, Panasonic is new. This is a pro also and a con also. Con इसलिए क्योंकि service and spare part availability could be an issue in all the pin codes. Metros में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी और पैनासोनिक की सर्विस में एक्चुअली में कोई प्रॉब्लम होती नहीं है, लेकिन फिर भी non metros and 3 tier and 4 tier towns, I would say avoid this washing machine. Best washing machines in India की मेरी लिस्ट में नेक्स्ट है IFB की 8 KG 5 star washing machine, जो कि आती है 2000 वॉट और 1400 आरपीएम की मोटर के साथ। इस Washing Machine के अंदर आपको 4D wash system देखने को मिलेगा, यानी ड्रम चार अलग-अलग डायरेक्शंस में घूमकर आपके कपड़ों को बहुत अच्छी सफाई देने की कोशिश करेगा। इस Washing Machine के अंदर आपको इनबिल्ट वाटर हीटर मिलता है और ये 14 वॉश प्रोग्राम्स के साथ आती है। इसमें आपको स्टेनलेस स्टील ड्रम भी देखने को मिलेगा और aqua energy water softener filter भी देखने को मिलेगा। एक्वा एनर्जी बेसिकली एक वाटर सॉफ्टनर फिल्टर है जो आपको जनरली हर मशीन में अलग से लगाना पड़ता है, लेकिन इस Washing Machine के अंदर आपको वो फीचर दिया गया है। लेकिन इसके बारे में मैं आपको थोड़ी देर में फिर कुछ बताऊंगा। IFB की इस Washing Machine के अंदर आपको क्रेडल वॉश भी देखने को मिलेगा, यानी इन्फेंट्स के कपड़ों के लिए एक अलग से वॉश प्रोग्राम। और इसमें आपको टब क्लीन फीचर भी देखने को मिलेगा, which is very common in all the front load washing machine these days. जो थोड़ा अनकॉमन है वो है प्रोटेक्टिव रैट मैश, जो आपको IFB की इस Washing Machine में साथ में देखने को मिलेगा, यानी मशीन के नीचे आपको रैट से प्रोटेक्शन के लिए एक जाली लगी हुई देखने को मिलेगी। आपको इस मशीन के अंदर एलईडी टच पैनल देखने को मिलता है, which is a very good thing. IFB की ये Washing Machine कंज्यूम करती है 71 लीटर्स ऑफ वाटर पर वॉश प्रोग्राम और इसके नॉइस लेवल्स हैं 56 डेसिबल्स वाइल वॉशिंग और 70 डेसिबल्स वाइल स्पिनिंग। IFB की इस Washing Machine पे आपको 4 इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी देखने को मिलती है और साथ में 10 इयर्स की spare part support. I am sorry, आपने स्पेयर पार्ट Support सुना है, मोटर वारंटी नहीं। आप इसे इस समय खरीद पाएंगे 37,000 रुपीस का। Now let's talk about very interesting pros and cons.
इस washing machine के अंदर आपको एक्वा एनर्जी वाटर सॉफ्टनर देखने को मिलेगा, जो बेसिकली हार्ड वाटर को सॉफ्ट करेगा, जिससे आपको अच्छी वॉशिंग देखने को मिलेगी। कपड़े धुल के आएंगे तो वो हार्ड नहीं सॉफ्ट होंगे, which is a very good thing. But ये एडवांटेज के साथ साथ डिसएडवांटेज भी है, क्योंकि आईएफबी की installation team is very poor. They sell the same water softener in 4 times the price. आपको उनसे वाटर सॉफ्टनर लेने की ज़रूरत नहीं है, आप मार्केट से ले सकते हैं या फिर अमेजॉन से ले सकते हैं और आपकी आईएफबी washing machine की वारंटी वॉइड नहीं होगी। दूसरा कौन, इस washing machine के अंदर वाटर कंजम्पशन थोड़ी ज़्यादा है एट 71 लीटर्स, और ये washing machine सिर्फ 4 इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी के साथ आती है, मोटर वारंटी के साथ नहीं। But if these are not cons for you, तो ये washing machine बहुत अच्छी है। इसके लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, आप इसे ज़रूर चेक करिए। Best washing machines in India की मेरी लिस्ट में नंबर 3 पे आती है सैमसंग की 8 K G non rated washing machine. ये नॉन रेटेड इसलिए है क्योंकि इसे वियतनाम से इंपोर्ट करा गया है और इसमें आपको मिलती है 2200 वॉट और 1400 आरपीएम की मोटर। इस washing machine के अंदर आपको डिजिटल इन्वर्टर टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी और ये बिल्ट इन हीटर और स्टेनलेस स्टील ड्रम के साथ आती है। सैमसंग ने इसमें दिए हैं 22 वॉश प्रोग्राम्स और उनमें से एक है 15 मिनट क्विक वॉश प्रोग्राम। ये Samsung washing machine eco bubble technology के साथ आती है, यानी वॉशिंग से पहले ये मशीन बहुत सारी फोम बनाएगी जिससे कपड़ों में जमा मैल इजीली निकल पाएगी। इसमें आपको हाइजीन स्टीम फंक्शन भी देखने को मिलेगा, जिसमें ये मशीन नीचे से स्टीम फेंकेगी और आपके कपड़ों में गंदगी को साफ करने में और मदद होगी। इस मशीन में आपको एक इको ड्रम क्लीन फीचर भी देखने को मिलेगा, यानी कपड़े धोने के बाद आप मशीन के ड्रम को क्लीन कर पाएंगे एक प्रोग्राम के जरिए। सैमसंग ने दिया है इसमें वाईफाई कंट्रोल अपनी ही बनाई हुई स्मार्ट थिंग्स ऐप के जरिए। इस ऐप के थ्रू आप वॉश प्रोग्राम सेलेक्ट कर सकते हैं और ये भी चेक कर सकते हैं कि आपके कपड़े धुलने में अभी कितना टाइम बाकी है। आपको इस मशीन के अंदर वोल्टेज फ्लक्चुएशन प्रोटेक्शन भी देखने को मिलेगी, यानी अगर वोल्टेज फ्लक्चुएट हुई तो ये मशीन अपने आप डिटेक्ट करके बंद हो जाएगी और जब वोल्टेज ठीक आएगी तब ये मशीन उसी जगह से दोबारा रिज्यूम करेगी। Not to forget कि इसके अंदर आपको चाइल्ड लॉक फीचर भी मिलता है और इसमें आपको एक एलईडी पैनल मिलता है जिसमें आपको सभी टाइप के कंट्रोल्स दिखेंगे। ये machine 60 litres of water consume करती है पर वॉश प्रोग्राम और इसके नॉइस लेवल्स हैं 56 डेसिबल्स वाइल वॉशिंग और 70 डेसिबल्स वाइल स्पिनिंग। सैमसंग आपको इस पे देता है 3 years of comprehensive and 10 years की वारंटी ऑन दी मोटर। आप इस मशीन को इस समय खरीद पाएंगे 38,500 रुपीस का। Now let's talk about pros and cons. ये एक अच्छी मशीन है, इसके अंदर आपको कम नॉइस और कम वाइब्रेशन देखने को मिलेगी, which is a very good thing.
लेकिन there is a problem, आपको इसके अंदर पॉज एंड रीलोड फंक्शन देखने को नहीं मिलेगा। Front load washing machines के अंदर आज की डेट में पॉज एंड रीलोड फंक्शन बहुत ज़रूरी हो गया है, क्योंकि वॉशिंग प्रोग्राम चलते समय अगर आप कोई कपड़ा बाद में भी डालना चाहें तो आप वो ईजिली कर सकते हैं और अच्छी मशीन्स में ये फंक्शन देखने को मिलता है, वो इसमें नहीं है। अगर आपके लिए एक ऑन नहीं है तो लिंक्स मैंने दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इस मशीन को ज़रूर चेक करें क्योंकि एक बहुत ही शानदार मशीन है। Best washing machines in India की मेरी लिस्ट में नंबर टू पे आती है एलजी की eight K G five star washing machine, जिसके अंदर आपको 2100 वॉट और 1400 आरपीएम की मोटर देखने को मिलेगी। ये मशीन आती है इन्वर्टर डायरेक्ट ड्राइव टेक्नोलॉजी के साथ, जो कि छह अलग-अलग टाइप की मोशन से ड्रम को हिलाएगी। इसमें आपको बिल्ट इन हीटर भी मिलता है और स्टेनलेस स्टील ड्रम भी देखने को मिलेगा। एलजी ने दिए हैं इसमें 30 वॉश प्रोग्राम्स, लेकिन एक्चुअली में आपको बेसिक 14 वॉश प्रोग्राम्स ही मिलेंगे, बाकी आप डाउनलोड कर सकते हैं एलजी की थिंक्यू ऐप से। और मैं इसे कहूंगा एक मार्केटिंग गिमिक। एलजी इसमें आपको देता है स्टीम वॉश, जो कि छोटे बच्चों के कपड़ों के लिए बहुत ही अच्छा फीचर है। इस मशीन में आपको मिलता है फजी लॉजिक टेक्नोलॉजी सेंसर्स। ये चार तरीके के सेंसर्स हैं जो कि डोर, लॉन्ड्री, वाटर और मशीन के इम्बैलेंस होने पे मशीन को रोकेंगे और सही होने पे मशीन को दोबारा वहीं से ही शुरू करेंगे। इस मशीन के अंदर आपको चाइल्ड लॉक और प्रोटेक्टिव रैट मैश देखने को मिलेगा, which is a very good thing. और ये मशीन आती है स्मार्ट डायग्नोसिस के साथ, यानी मशीन में अगर किसी टाइप की कोई प्रॉब्लम होगी तो आपको LG ThinQ app पे पता चल जाएगा और डिस्प्ले पे भी आपको एक एरर कोड दिखने लगेगा। इस मशीन में आपको ऑटो रीस्टार्ट फंक्शन भी देखने को मिलेगा, यानी मशीन चलते समय अगर लाइट चली गई तो वापस आने पे मशीन वहीं से स्टार्ट होगी जहां से वो रुकी थी। ऑटो रीस्टार्ट फंक्शन आपको हर front load washing machine में मिलता है, लेकिन यहां बताना इसलिए जरूरी था क्योंकि एलजी के डिश वॉशर्स में आपको ऑटो रीस्टार्ट फंक्शन देखने को नहीं मिलता। इस मशीन में आपको LG ThinQ WiFi connectivity भी देखने को मिलेगी, लेकिन LG ThinQ app से आप बहुत सारे फीचर्स को एक्सेस नहीं कर पाएंगे। And last but not the least, आपको इसके अंदर water proof LED touch panel देखने को मिलेगा, जहां से आप सभी टाइप के फंक्शंस को कंट्रोल कर पाएंगे। ये machine 60 litres of water use करती है पर वॉश प्रोग्राम और इसके नॉइस लेवल्स हैं 54 decibels while washing and 74 decibels while spinning. LG आपको इस washing machine पे देता है 2 years of comprehensive and 10 years of warranty on the motor, और आप इसे इस समय खरीद पाएंगे 37,000 रुपीज का। Now let's talk about pros and cons. LG की ये बहुत ही शानदार washing machine है, rather the most successful washing machine जो एलजी की तरफ से आपको देखने को मिलती है। एंड इसके अंदर आपको सर्विस भी बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। लास्ट ईयर के मॉडल में जो मोटर के इश्यूज थे वो एलजी ने इस साल पूरी तरह से दूर कर दिए हैं बाय चेंजिंग दी मोटर।
Now let's talk about वो चीज़ें जो मुझे इस washing machine में अच्छी नहीं लगी। 30 वॉश प्रोग्राम्स, प्रैक्टिकली आपको 14 वॉश प्रोग्राम्स ही देखने को मिलेंगे। एंड टू बी ऑनेस्ट, आप किसी भी Front Load Washing Machine के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा 5 या 6 वॉशिंग प्रोग्राम्स को ही यूज़ करेंगे। 30 is a bold advertisement to attract more people. WiFi function इस washing machine का इतना ज़्यादा यूजफुल नहीं है, ये मेरा दूसरा कंसर्न है। अगर आपके ये कंसर्न्स नहीं है और आपके लिए ये कॉन्स नहीं है, then I would recommend, ये बहुत ही शानदार washing machine है। इसके लिंक्स मैंने आपको दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप इसे ज़रूर चेक करिए। Best Washing Machines in India की मेरी लिस्ट में नंबर 1 पे टॉप करती है बॉश की eight K G five star washing machine, जो कि आती है 2300 वॉट और 1400 आरपीएम की मोटर के साथ। इस washing machine के अंदर आपको इको साइलेंस ड्राइव मोटर देखने को मिलेगी with built in heater and stainless steel drum. Bosch इसमें आपको देता है 15 वॉश प्रोग्राम्स और इसमें आपको एक एंटी रिंकल प्रोग्राम भी देखने को मिलेगा, जो कि धीरे और आधे टाइम में कपड़े धो के उसमें रिंकल्स नहीं देगा। ऐसा बॉश का मानना है, मैं इसे ट्राई करके टेस्ट नहीं कर सकता। जो मैं आपको कंफर्म बता सकता हूं वो है कि ये एंटी वाइब्रेशन साइड पैनल्स के साथ आने वाली washing machine है, जो कि सही बात है क्योंकि इसके साइड पैनल्स बहुत ही स्टर्डी और बहुत ही अच्छे मेटल शीट से बने हैं। बॉश ने इसमें दी है फोम डिटेक्शन टेक्नोलॉजी, यानी मशीन के अंदर ज़्यादा फोम होने पे मशीन उसे ऑटोमेटिकली डिटेक्ट करके रिमूव करेगी। इस मशीन के अंदर आपको पॉज एंड रीलोड फंक्शन भी देखने को मिलेगा, which is a very good thing. Machine चलने के बाद आप उसे वहीं पे पॉज करके और कपड़े भी ऐड कर सकते हैं। इस मशीन के अंदर आपको एक्टिव वाटर टेक्नोलॉजी भी देखने को मिलेगी और उसका मतलब यह है कि मशीन खुद डिसाइड करेगी कि अगर उसके अंदर पानी कम या ज़्यादा है तो वो उसे बढ़ा के या कम करके मशीन को ऑप्टिमम वाटर लेवल पे ही चलाएगी। बॉश की इस मशीन के अंदर आपको वोल्टेज फ्लक्चुएशन मॉनिटर भी देखने को मिलेगा, यानी अगर आपके घर में वोल्टेज कम या ज़्यादा आ रही होगी तो मशीन ऑटोमेटिकली उसे डिटेक्ट करके बंद हो जाएगी और जब वोल्टेज सही होगी तो वो ऑटोमेटिकली वहीं से रीस्टार्ट होगी जहां से वो बंद हुई थी। इस मशीन के अंदर आपको एलईडी टच कंट्रोल पैनल देखने को मिलता है, जिसमें आप सभी टाइप के फंक्शंस को इजीली देख पाएंगे और कंट्रोल भी कर पाएंगे। और ये मशीन आती है चाइल्ड लॉक फीचर के साथ। बॉश की ये मशीन कंज्यूम करती है 45 लीटर्स ऑफ वाटर पर वॉश प्रोग्राम और इसके नॉइज लेवल्स हैं 53 decibels while washing and 73 decibels while spinning. Bosch की इस washing machine पे आपको 2 इयर्स ऑफ कॉम्प्रिहेंसिव और 10 इयर्स ऑफ वारंटी मिलेगी ऑन दी मोटर और आप इसे इस समय खरीद पाएंगे 39,000 रुपीस का। Now let's talk about pros and cons. ये एक बहुत ही शानदार washing machine है जो कि बहुत ही अच्छी बिल्ड क्वालिटी के साथ आती है। पता चलता है कि जर्मन स्टैंडर्ड्स पे बनी हुई washing machine है। इसमें आपको वाटर कंजम्पशन भी कम देखने को मिलेगी और इसके अंदर आपको यूजफुल फीचर्स देखने को मिलेंगे, गिमिक्स नहीं। Now let's talk about the things that I don't like about this machine.
लास्ट ईयर के मॉडल की तरह इस ईयर के मॉडल के अंदर भी आपको इनलेट पाइप की लेंथ कम देखने को मिलेगी और पावर कॉर्ड की लेंथ भी कम देखने को मिलेगी। अगर आपके लिए ये दो कॉन्स नहीं हैं, जो कि एक्चुअली होने भी नहीं चाहिए, मेरे लिए तो नहीं होंगे, तो मैं जाऊंगा सीधा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जहां दिए हैं मैंने इसके दो लिंक्स, और क्लिक करके मैं इस मशीन को ज़रूर कंसिडर करूंगा। आप भी यही करिए।
दोस्तों ये थी 8 केजी washing machines, लेकिन इन्हीं मॉडल्स के छोटे साइजेस भी मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, आप उन्हें भी चेक कर सकते हैं अगर आपको 7 केजी, 6.5 केजी ऐसे साइजेस में इंटरेस्ट है तो। और इसके अलावा आपको washing machine की लिस्ट भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगी, जिसमें आपको हर टाइप की मेरी रिकमेंडेड washing machine देखने को मिलेगी। और अगर आपके कोई सवाल हैं जो आप मुझसे डायरेक्टली पूछना चाहते हैं तो या तो कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए या फिर आ जाइए मेरे सोशल मीडिया हैंडल पे और मुझे डीएम करिए, और मैं आपका आंसर 24 से 48 आवर्स के अंदर ज़रूर दूंगा। लेकिन कमेंट सेक्शन में मुझे ये ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा ये वीडियो। मैं आपके कमेंट की वेट करूंगा और मैं आपको मिलता हूं अपने नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्दी। Thank you very much.